नमस्ते दोस्तों, OracleTalks के एपिसोड चौंसठ में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे Universe में कुछ ऐसे planets के बारे में जो अपने आप में विचित्र हैं। हमारे Universe में ऐसी कई चीज़ें हैं जिन्हें समझना काफ़ी मुश्किल है। उन सभी के बारे में जानकर आप भी हैरान हो जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, पता करते हैं कुछ ऐसे ही planets के बारे में। क्या आप एक ऐसे प्लैनेट की कल्पना कर सकते हैं जो हमेशा अंधेरे में ही रहता हो, जिस पर कभी भी दिन ना हुआ हो? दिन तो दूर की बात, जहां पर दो पल के लिए भी रोशनी ना हुई हो। जी हाँ, एक ऐसा प्लैनेट है जिस पर कभी भी रोशनी नहीं होती। वह अपने पर पड़ने वाली सूरज की सारी रोशनी को अपने अंदर ही सोख लेता है और अपने पर पड़ने वाली सूरज की रोशनी का एक प्रतिशत हिस्सा ही बाहर की ओर रिफ्लेक्ट करता है। यह प्लैनेट है ट्रेस टू बी, जो कि दो हज़ार छह में खोजा गया था, जिसे kepler वन बी भी कहा जाता है। यह प्लैनेट इतना काला है कि आपको यह काले रंग की बॉल जैसा लगेगा। कुछ वैज्ञानिक यह भी कहते हैं कि यह प्लैनेट पूरी तरह से काला नहीं है, साथ ही साथ लाल रंग का भी है। जी हाँ, क्योंकि यह अपने सूरज के काफ़ी नज़दीक है, जिसकी वजह से इसका तापमान काफ़ी ज़्यादा होता है। इसी के कारण यह थोड़ा सा लाल रंग का दिखता है। यह प्लैनेट हमारे प्लैनेट से सात सौ पचास light-year दूर है और यह jupiter प्लैनेट के बराबर ही बड़ा है, लेकिन दोनों के मौसम में काफ़ी फ़र्क है। ट्रेस टू बी का मौसम jupiter प्लैनेट से इसलिए भी अलग है क्योंकि इसका तापमान हज़ार डिग्री सेल्सियस है। इसमें jupiter प्लैनेट की तरह अमोनिया गैस के बादल नहीं हैं, बल्कि रोशनी को सोखने वाली गैसों के बादल हैं, जैसे वेपोराइज्ड सोडियम, पोटेशियम और गैसीय टाइटेनियम ऑक्साइड। चलिए दोस्तों, अब हम चलते हैं दूसरे प्लैनेट की ओर, जो है पचपन कैंक्री ई। आपने भी कभी एक ऐसी जगह के बारे में सोचा होगा जहां पर खजाना हो और वो आपको मिल जाए। ऐसा ही है यह प्लैनेट। यह पूरा प्लैनेट ही हीरे से बना है। यह प्लैनेट हमारे प्लैनेट से चालीस light-years दूर है। इसे दो हज़ार चार में खोजा गया था। इस प्लैनेट पर पृथ्वी के वजन से तीन गुना ज़्यादा हीरे पाए जाते हैं। वैज्ञानिक मानते हैं कि यह प्लैनेट हीरे के समान ही किसी धातु का बना हो सकता है। पृथ्वी से साइज में डबल। यह प्लैनेट अपने सूरज का चक्कर लगाने में अठारह घंटों से भी कम समय लेता है। इस प्लैनेट का वन थर्ड पार्ट हीरे जैसे धातु से बना हो सकता है, क्योंकि यह प्लैनेट और प्लैनेट से अलग है। इसका ज़्यादातर हिस्सा कार्बन से बना है। वैज्ञानिक सोचते हैं कि इस प्लैनेट में ज़्यादातर कार्बन ही पाई जाती है। उस कार्बन पर काफ़ी ज़्यादा प्रेशर पड़ने की वजह से इस प्लैनेट का कोर हीरे में बदल गया होगा।
यही वजह है कि इसका वजन पृथ्वी के मुकाबले साढ़े आठ गुना ज़्यादा है। अगर हम इस प्लैनेट तक पहुंच पाए तो हमें काफ़ी ज़्यादा मात्रा में हीरो का गोदाम मिल जाएगा। पर वहां पहुंचना काफ़ी मुश्किल है क्योंकि यह प्लैनेट हमसे चालीस light-year दूर है और सत्रह सौ डिग्री सेल्सियस पर जल रहा है। और हाँ, अगर हम वहां तक पहुंच भी गए और सारे हीरे पृथ्वी पर ले भी आए तो यहाँ पर उनकी वैल्यू उतनी नहीं रहेगी, कम हो जाएगी। चलिए दोस्तों, अब हम चलते हैं तीसरे प्लैनेट की ओर जो है gliese four thirty six B. यह एक ऐसा प्लैनेट है जो आग में जलता हुआ बर्फ़ का गोला लगता है। अपने सूरज के काफ़ी पास होने की वजह से यह काफ़ी गर्म रहता है। एक ऐसा प्लैनेट जहां पर ना तो ज़मीन है और ना ही कोई चट्टान। यह प्लैनेट चार सौ चालीस डिग्री सेल्सियस तापमान पर जलता रहता है। यह प्लैनेट फिजिक्स के सभी नियमों के खिलाफ काम करता है। यह प्लैनेट लाखों सालों से आग में जलता हुआ बर्फ का गोला है। यह अपने सूरज के करीब होने की वजह से काफ़ी गर्म रहता है, फिर भी इसके ऊपर बर्फ की परत है। चार सौ चालीस डिग्री सेल्सियस तापमान होने के बाद भी इस पर जम रही बर्फ़ सॉलिड की सॉलिड है। इसकी एक वजह इस प्लैनेट की काफ़ी ज़्यादा गुरुत्वाकर्षण शक्ति भी हो सकती है।
दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब भी करें।